जब भोर का समय था, येशु को कैफा के पास से गवर्नर के किले मिले गए येहूदी किले के भीतर नहीं जाना चाहते थे क्यूंकि वे अपने आपको शुद्ध बनाए रखना चाहते थे ताकि फसह का भोजन खा सकें तब पिलातोस उनके पास बाहर निकलाया और कहा तुम इस विक्ति पर क्या रोब लगाते हो यदि उसने अपराध नहीं किया होता तो हम उसे तेरे पास नहीं लाते तुम ही इसे ले जाकर अपनी विवस्था के अनुसार उसका न्याय करो ये इसलिए हुआ कि यीशु की वो बात पूरी हो जो उसने ये संकेट देते हुए कही थी कि उसकी मृत्यू कैसी होगी तब पिलातुस फिर किले के भीतर गया और यीशु को बुलाया क्या तु यहुदियों का राजा है क्या ये प्रश्ण तेरी और से है या किसी दूसरे ने मेरे विशे में तुझसे कहा तु क्या सोचता है मैं यहुदि हूँ तेरी ही जाती और प्रधान याजकोंने तुझे मेरे हाथ सौपा है तुने क्या किया है मेरा राज्य इस संसार का नहीं है यदि मेरा राज्य इस संसार का होता तो मेरे सेवक लड़ते कि मैं यहुदियों के हाथ सौपा ना चाहता परन्तु, मेरा राज्य यहां का नहीं है तो क्या तू राजा है? तू कहता है कि मैं राजा हूँ मैंने इसलिए जन्म लिया और इसलिए संसार में आया हूँ कि सत्य की गवाही तू जो कोई सत्य का है, मेरी सुनता है और सत्य क्या है? फिर पिलातोस यहुदियों के पास निकल गया और उनसे कहा मैं तो उसमें दंड देने योग्या कोई दूश नहीं बाता पर तुम्हारी ये रीती है कि मैं फसा में तुम्हारे लिए एक व्यक्ति को छोड़ दूँ क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहुदियों के राजा को छोड़ दूँ तब उन्हें फिर चिला कर कहा परबा को छोड़ दो बरबा एक डाकू था प्रप्राव प्रप्राव